Hello friends, most welcome, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल HINDI TECHNIQUES में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं pension के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, नवंबर का महीना ख़त्म हो चुका है और तीस नवंबर तक जमा करने होते हैं सभी पेंशनर्स को अपने अपने जीवित प्रमाण पत्र। जीवित प्रमाण पत्र दो तरह से अप्लाई किए जाते हैं, पहला ऑनलाइन और दूसरा ऑफलाइन। जैसा कि आपको पता है कि ऑफलाइन वाले बैंक से वेरीफाई होकर ट्रेजरी में जमा होते हैं और जो ऑनलाइन होते हैं वो डायरेक्टली फिंगरप्रिंट स्कैन करके हो जाते हैं। तो दोस्तों सभी लोगों ने अपने अपने जीवित प्रमाण पत्र जमा करा दिए हैं ट्रेजरी में और जिनको ऑनलाइन कराने थे उन्होंने ऑनलाइन करा दिए हैं। लेकिन जो बाकी बचे हैं लोग, मैं उन सभी के बारे में बात करने वाला हूं कि जिनका ppo number नहीं है उनके पास, या फिर उनको कोई प्रॉब्लम है, खो गया है या फिर याद नहीं है, तो उनका जो ppo number है कैसे वो अपना ppo number search कर सकते हैं। दोस्तों मैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों का प्रोसेस बताऊंगा। अगर आपकी जो जीवित प्रमाण पत्र है ट्रेजरी में जमा होता है तो आपको कैसे अपना ppo number निकालना है, और अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं जीवित प्रमाण पत्र को तो आप कैसे अपना ppo number निकालेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, और हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ये रेड सर्कल में जो बेल आइकन का बटन दिख रहा है इसको प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि हम कोई भी नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आप ऑनलाइन जीवित प्रमाण पत्र अप्लाई करते हैं तो उसमें आपको ppo number की रिक्वायरमेंट होती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं जीवित प्रमाण पत्र का सॉफ्टवेयर ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पर देखिए इसको ओपन करूँगा तो यहाँ पर जो पेंशनर होता है उसका आधार नंबर मांगा जाता है और साथ में मोबाइल नंबर। देखिए यहाँ पर ये आधार नंबर यहाँ पर पेंशनर का डलेगा, उसके बाद मोबाइल नंबर डलेगा, उसके बाद में जनरेट ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। ओ टी पी को जैसे ही हम एंटर करेंगे तो उसने अगर लास्ट ईयर अपना ऑनलाइन जीवित प्रमाण पत्र बनवाया था तो उसका आधार कार्ड लगते ही और मोबाइल में ओ टी पी आते ही उसका जो ppo number है वो ऑटोमेटिक ही ओपन हो जाता है। तो एक तो ये तरीका ऑनलाइन वालों का है। इसके अलावा अब दूसरा तरीका ऑनलाइन वालों के लिए बात करते हैं। तो यहाँ पर ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर हमने वेबसाइट ओपन करनी है ई पी एफ ओ, ठीक है। ई पी एफ ओ जब वेबसाइट को ओपन करेंगे तो यहाँ पर एक E P F India dot G O V dot in website आपको नज़र आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वेबसाइट को इस तरह से ओपन कर लेना है और यहाँ पर मिलता है आपको ऑनलाइन सर्विसेज में पेंशनर्स पोर्टल, इसको आपने ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखिए कॉर्नर में आपको मिलेगा नो your ppo number. जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक दूसरा टैब खुलेगा जिसमें आपका बैंक अकाउंट नंबर मांगा जाता है या फिर मेंबर आईडी मांगी जाती है। तो आप अपने बैंक अकाउंट नंबर से यहाँ पर टिक लगाएं और यहाँ पर अकाउंट नंबर एंटर कर दें और सबमिट पर क्लिक करें तो आपका जो अकाउंट नंबर है उससे आपका जो ppo number है वो यहाँ पर निकल कर आ जाता है। तो ऑनलाइन के लिए हम आपको दो प्रोसेस बता रहे हैं, दोनों प्रोसेस सक्सेसफुल हैं दोस्तों। अगर आपने ऑनलाइन अप्लाई किया है जीवित प्रमाण पत्र, तो आप जीवित प्रमाण पत्र अप्लाई करने जाएंगे तो वहीं पे आपका ऑटोमेटिक लास्ट ईयर वाला जो ppo number है वो डिटेक्ट हो जाता है। और दूसरा तरीका ये है, बैंक अकाउंट यहाँ पर एंटर करके आप सबमिट इसको कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों, जिनके जीवित प्रमाण पत्र ऑनलाइन सबमिट नहीं होते हैं उनका ppo number online नहीं निकल सकता। तो इसके लिए आपको अपनी ट्रेजरी में कांटेक्ट करना होगा। वहां पर जो आपके विभाग के अधिकारी होंगे उनके पास जाकर आपको बोलना है कि सर हम इस डिपार्टमेंट से हैं और हमारा बैंक अकाउंट नंबर ये है और हमें अपना ppo number जानना है। तो बड़ी ही आसानी के साथ जो भी अधिकारी होंगे वो आपका ppo number निकालकर आपको दे देंगे। तो दोस्तों ये आसान सा तरीका था, दोनों प्रोसेस में मैंने आपको बताया। इसके अलावा कोई क्वेरी होती है तो हमारी कमेंट सेक्शन में ज़रूर आइएगा। ओके फ्रेंड्स, हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।